गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Yashu Saini BSc second year की फिजिक्स क्लास में आपका स्वागत करता हूँ। आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं स्वतः उत्तेजित दोलनों के लिए परिपथ आवश्यकता, यानी कि दोलित्र का मूलभूत परिपथ क्या होता है, बेसिक सर्किट क्या होता है दोलित्र का, सर्किट रिक्वायरमेंट, कैसा सर्किट चाहिए। सबसे पहले मैं बात करता हूँ प्रीवियस कुछ क्लासों की कि जो दोलित्र होता है ना, जो ऑसिलेटर होता है ना, वो हमारे पास क्या करता है, दोलित्र का काम क्या होता है कि इसमें हम निवेश नहीं देते हैं, फिर भी हमें क्या मिलता है, हमारे पास निर्गत मिलता है। दोलित्र क्या होता है, जिसमें हम कोई भी निवेश नहीं देते हैं फिर भी हमें आउटपुट मिलता है, निर्गत मिलता है, स्वतः उत्तेजित होता है हमारा निर्गत। ऐसे परिपथ जो होते हैं ना, वो दोलित्र होते हैं, ऑसिलेटर होते हैं। प्रीवियस classes में हमने हार्टले दोलित्र के बारे में डिस्कस किया था, कोलपिट के बारे में किया था, आरसी फेज शिफ्ट ऑसिलेटर के बारे में किया था। क्लियर है? तो यहाँ पर हम ये जो दोलित्र बनाते हैं ना, सारे जितने भी हमने दोलित्र बनाए थे वो तो अलग-अलग नाम से बनाए थे। अगर आपसे कहा जाए कि कोई दोलित्र बनाओ आप, वो तो हार्टले का था, वो उसका था। अगर आपसे कहा जाए कि कोई दोलित्र बनाओ तो वो आप कैसे बनाओगे? तो ये इतने सारे दोलित्रों में क्या था, उसके आधार पर हम बेसिक सर्किट पढ़ रहे हैं। वैसे तो पहले पढ़ना चाहिए, लेकिन अब देखो क्लियर हो जाएगा। तो ये जो आधारभूत परिपथ होता है ना, उसमें हमें एक दो बातें ध्यान रखनी है। एक तो धनात्मक पुनर्निवेश होना चाहिए। क्या होना चाहिए? धनात्मक पुनर्निवेश होना चाहिए, और बार्कहाउजन कसौटी की पालना होनी चाहिए। बार्कहाउजन कसौटी क्या कहती है कि ए बीटा जो होता है ना, उसकी वैल्यू सदैव वन से ज़्यादा होती है, वास्तविक होती है। क्लियर है? देखो कैसे बताते हैं हम इसको, हम कैसे समझ सकते हैं। आप से अगर कोई भी दोलित्र नहीं देता है वो एग्ज़ाम में आपसे सिर्फ ये बोलता है कि मूलभूत परिपथ से दोलित्र को समझाइए, तो फिर ये करना है, है ना। तो इसके लिए देखो मैं सबसे पहले बात करता हूँ कि हमारे पास इसमें क्या होता है। एक तो प्रवर्धक होता है दोलित्र में, ठीक है, एक तो क्या होता है प्रवर्धक। प्रवर्धक में क्या है, यहाँ प्रवर्धक होता है, इसका निर्गत होता है। इससे हमने क्या कर रखा है, यहाँ पर एक पुनर्निवेश कराते थे हम क्या, बीटा। ये पुनर्निवेश परिपथ पढ़ा था ना आपने, उसी की बात कर रहा हूँ मैं, है ना। उसमें क्या होता था कि यहाँ से मान लो आप क्या दे रहे हो, निवेशी संकेत दे रहे हो, ठीक है, और ये जो प्रवर्धक अगर हम सीई काम में लेते हैं तो ये प्रवर्धक क्या कर देता था, ध्यान रखना, ये 180 डिग्री का कलांतर उत्पन्न कर देता था। प्रवर्धक क्या करता है, 180 डिग्री का फेज शिफ्ट उत्पन्न कर देता है, कलांतर उत्पन्न कर देता है। यहाँ जो हम पुनर्निवेश परिपथ लगाएंगे ना, वो इस तरीके का लगाएंगे हम कि यहाँ से ये जो निर्गत संकेत हो वापस जब जाए ना तो इसका फिर दोबारा से 180 डिग्री, यानी ये नीचे से स्टार्ट था ना, वापस से इसका क्या हो जाए, 180 डिग्री का कलांतर उत्पन्न हो जाए। ऐसा करने पर क्या होगा, ये निवेश संकेत जो है और ये जो पुनर्निवेश संकेत जो है ना, ये कैसी कला में आ जाएंगे, समान कला में आ जाएंगे। और ये कौन सा पुनर्निवेश होगा, धनात्मक पुनर्निवेश होगा। धनात्मक पुनर्निवेश की लब्धि क्या होती है, अनंत होती है, बहुत ज़्यादा होती है। इसलिए इसका उपयोग हम किस में करते हैं, दोलित्र में करते हैं। आ गई बात समझ में? तो जो हमारा दोलित्र परिपथ होता है ना, वो कैसा होगा उसके बारे में हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं। दोलित्र में हमारे पास एक प्रवर्धक होता है। यहाँ मैं प्रवर्धक को कुछ इस तरीके से व्यक्त करता हूँ। अब हार्टले वाटले सब आपने पढ़ा है ना, ये प्रवर्धक है। सपोज कीजिए इसको मैंने ऐसे व्यक्त किया है, डायोड नहीं है, ये प्रवर्धक है, ठीक है, एम्पलीफायर है, प्रवर्धक है। अब यहाँ से संकेत जाएगा और हमें क्या मिलेगा, जैसे ट्रांजिस्टर होता है, निर्गत मिल जाता है, मिलता है या नहीं मिलता, मिलता है। अब जब हम क्या बना रहे हैं, दोलित्र बना रहे हैं, तो उसमें एक प्रवर्धक होना चाहिए। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर प्रतिघात प्रतिबाधाएं होती हैं।
ठीक है, प्रतिबाधाएं होती हैं। एक प्रतिबाधा जो मैं ले रहा हूँ ना यहाँ पर, वो लेता हूँ मैं यहाँ पर, सपोज कीजिए यहाँ ले लिया Z1 और ये ले ली मैंने Z2, ठीक है, ले ली। और ये जो है ना, ये प्रवर्धक से जोड़ देता हूँ और इसको मैंने क्या कर दिया, ग्राउंड कर दिया। ठीक है, ये बेसिक सर्किट होता है। और ये हमारे पास एक और प्रतिबाधा होती है Z3 और इसको हम ऐसे जोड़ देते हैं। कोई भी दोलित्र बनाएंगे ना, उसका हम इस तरीके से बनाते हैं। Z2, Z1 और Z3 आप याद कीजिए क्या होता था, LC सर्किट होता था हमारा। दो L लग रहे थे, C1 C2 लग रहे थे, चाहे वो हार्टले में था, कोलपिट में था, है ना। तो ये क्या थे हमारे पास, LC थे, Z1, Z3 और Z2। क्लियर है। और ये LC क्या होते हैं, प्रतिघात होते हैं, रिएक्टेंस होते हैं हमारे पास। एक उनमें क्या होता था, प्रवर्धक होता था। C के द्वारा या L के द्वारा देखना आप हार्टले या कोलपिट में क्या करते थे, हम पुनर्निवेश करते थे। तो प्रवर्धक तो क्या करेगा, ये संकेत इसमें निवेश होता है, ये संकेत उत्पन्न करके कहाँ देगा, निर्गत में। 180 डिग्री का कलांतर उत्पन्न करता है ये प्रवर्धक। स्टार्टिंग में तो हम कुछ ना कुछ देते हैं ना, जब निवेश बनता है, निवेश ऐसा होता है और ये जो 180 डिग्री का कलांतर उत्पन्न कर देता है। ये जो परिपथ होता है वापस से 180 डिग्री का कलांतर उत्पन्न करता है वापस से, जिससे हमारे पास ये निवेश में जाता है, वही धनात्मक पुनर्निवेश की कंडीशन लागू हो जाती है और हमारे पास दोलित्र बन जाता है। तो ये दोलित्र का बेसिक सर्किट है, मूलभूत सर्किट है। जब हमसे कुछ भी नहीं बोला जाए ना, तो आपको इस सर्किट को ही समझाना होता है, ठीक है। बस इसके बारे में हम एनालिसिस करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं, और उसके बाद ये ये जो यूनिट है ना वो कंप्लीट हो जाएगी आपकी, है ना। तो ये तो प्रवर्धक, ये Z2 होता है, यहाँ Z1 होता है, ये Z3 मान लिया मैंने। इस पॉइंट को जो हाँ ग्राउंड किया है हमने, ज़ीरो वोल्ट रखा है इसको, इसे हम मान लेते हैं पॉइंट नंबर थ्री, ठीक है। इसको मैं मान लेता हूँ नीचे वाले को Z1 के पास है जो, पॉइंट वन, और इसको मैं मान लेता हूँ क्या, पॉइंट टू। ये सर्किट आप याद रख लेना इजीली, ठीक है। तो देखो इस परिपथ में, इस परिपथ में या इस सर्किट में क्या होते हैं, Z one, Z two, Z three होते हैं। ये एल या सी होते हैं, ध्यान रखना। जब भी दोलित्र बनाएंगे उसमें एल और सी का काम लेंगे, तीन, ठीक है। इस परिपथ में तीन प्रतिघाती अवयव, तीन प्रतिघाती अवयव रिएक्टेंस यानी कि कौन कौन से, Z one, Z two and Z three, ठीक है, होते हैं, होते हैं। क्लियर है ये बात। इन्हीं के द्वारा पुनर्निवेश होता है, जिनके द्वारा फीडबैक होता है, पुनर्निवेश होता है, जिनके द्वारा पुनर्निवेश होता है। आ गई बात समझ में? बिल्कुल आ गई। अब क्या होता है कि ये जो प्रवर्धक होता है ना, वो निवेशी संकेत और निर्गत संकेत के बीच में 180 डिग्री का कलांतर उत्पन्न करता है। फिर निर्गत को निवेश में कौन भेजते हैं, ये, ये निर्गत पुनर्निवेश और जो हमारे पास ये होता है निर्गत, इसके बीच में यहाँ पर 180 डिग्री का, यहाँ से आ जाएगा 180 डिग्री का कलांतर, यहाँ से आएगा वापस 180 डिग्री का कलांतर, यानी 0 डिग्री का कलांतर उत्पन्न हो जाएगा। 360 भी बोल सकते हैं, 0 भी। और कौन सी कंडीशन लागू होती है, धनात्मक पुनर्निवेश की। तो हम इस चीज़ को लिख देते हैं, जिनके द्वारा, जिनके द्वारा पुनर्निवेश, जिनके द्वारा पुनर्निवेश, जिनके द्वारा पुनर्निवेश, ऐसे भी लिख सकते हैं या इसको इजी बनाए तो जिनके द्वारा पुनर्निवेश तो होता ही है, ठीक है। यह है पुनर्निवेशी संकेत, जिनके द्वारा ऐसे लिख सकते हैं, पुनर्निवेशी संकेत तथा निर्गत संकेत, निर्गत संकेत के मध्य कितना कलांतर उत्पन्न होता है, 180 डिग्री का, 180 डिग्री का कलांतर उत्पन्न करते हैं।
इनका काम यही होता है, ये एल सी लगाते थे ना जो कोलपिट वोलपिट में, तो निर्गत से जो निवेश में आता है, पुनर्निवेश होता है, उसके बीच में 180 डिग्री का कलांतर उत्पन्न करते हैं। तथा प्रवर्धक क्या करता था? प्रवर्धक क्या करता था? जो निवेशी और निर्गत था, प्रवर्धक निवेशी व निर्गत के मध्य, प्रवर्धक निवेशी व निर्गत के मध्य कितने का? 180 डिग्री का कलांतर उत्पन्न करता है। एक प्रवर्धक करता है, निवेशी से निर्गत में जाएगा संकेत 180, फिर निर्गत से वापस निवेशी में आएगा फिर 180, तो 360 हो जाता है टोटल, यानी 0 डिग्री हो जाता है। और जो बार्कहाउजन कस-, कसौटी का प्रतिबंध होता है, मतलब ऐसा हो जाता है ना, अभी मैंने कई बार बता दिया, ऐसा हो जाता है ना हमारे पास, तो जो हमारे पास ये प्रतिबंध लग जाता है बार्कहाउजन कसौटी का, धनात्मक पुनर्निवेश हो जाता है। और वो किसकी कंडीशंस होती है हमारे पास? दोलित्र की, ऑसिलेटर की क्या होती है? कंडीशन होती है। इस तरीके से हम इसकी कंडीशन बना लेते हैं। अब ये जो सर्किट है ना, इस सर्किट का, इस परिपथ का हम क्या बनाते हैं? एच प्राचल परिपथ बनाते हैं। इस सर्किट का क्या बनाते हैं हम? एच प्राचल परिपथ बनाते हैं। एच प्राचल परिपथ आप खूब अच्छी तरीके से जानते हो। यहाँ पर तो क्या होता है, ये होती है आई बी, ये बी, ये होता है हमारे पास ई, और यहाँ होता है H F E into I B, ठीक है। और यहाँ होता है हमारे पास H F E into I B, यहाँ होता है ये निर्गत, यहाँ धारा कौन सी होती है? आई सी। यही होता है या नहीं होता? बिल्कुल होता है। अब देखो, मैं इसमें केवल ये साइड वाला काम में ले रहा हूँ, क्या कि यहाँ तो लग रहा है क्या H F E into I B होता है, साथ में ये जो प्रवर्धक होता है ना, इसका एक लोड प्रतिरोध होता है, जिसे मैं रिप्रेजेंट करूँगा यहाँ पर किससे, are not से। मिलेगा आपको, देख लेना, कोलपिट में भी लगा रखा था हमने।
उसके बाद हमारे पास ये जो प्रवर्धक है, ये ग्राउंड है, ग्राउंड किस क्या होता है, ई होता है, ठीक है, क्या होता है, ई होता है। तो ये नीचे हम क्या मानेंगे, ग्राउंड मानेंगे। तो ऊपर ये किससे जुड़ा होगा, सीधी सी बात है Z2 से जुड़ा होगा। तो यहाँ किससे जोड़ दो आप, Z2 से कनेक्ट कर दो। H F into I भी समझ में आया नहीं आया, आ गया। यहाँ एक लोड होगा are not प्रवर्धक का, तो यहाँ are not लगा दिया। फिर ये देखो ये ग्राउंड पॉइंट है, ये ई ग्राउंड होता है। तो सीधी सी बात है हमारे पास यहाँ पर ये, और ये प्रवर्धक का ऊपरी सिरा है, ये यहाँ ये सी हो गया यानी एक तरीके से। तो इसको हम यहाँ पर, ये तो हो गया पॉइंट नंबर तीन, और ये ऊपर जुड़ा हुआ है ये पॉइंट नंबर दो, तो यहाँ जोड़ दिया जेड टू। अब देखो ग्राउंड, ये जो हमारे पास जेड वन है ना, जेड वन टू से हमारे पास पहले जुड़ रहा है जेड थ्री, तो टू से आप क्या जोड़ दो यहाँ पर जेड थ्री, और फिर जेड थ्री से क्या जुड़ रहा है जेड वन, और जेड वन क्या है, ग्राउंड है। तो जेड थ्री के बाद क्या कनेक्ट कर दो जेड वन, और जेड वन क्या है, ग्राउंड है। इस तरीके से हम इसको क्या कर लेते हैं, बना लेते हैं। यहाँ जो वोल्टता मिलेगी ना, देखो ये परिपथ में हम कुछ नहीं कर सकते, ये क्या होती है, निर्गत वोल्टता होती है, आउटपुट वोल्टेज होती है। आ गई बात समझ में, कैसे जोड़ा ये सर्किट, जेड टू जो है ग्राउंड से, ये जेड टू ग्राउंड से, जेड वन ग्राउंड से, जेड वन ग्राउंड से, ये जुड़ रहा है ना जेड वन का, और जेड वन का दूसरा सिरा जेड थ्री से, जेड वन का दूसरा सिरा जेड थ्री से, और ये ऊपर कनेक्ट है, ये ऊपर कनेक्ट कर दिया। यहाँ जो पुनर्निवेश हो रहा है, ये जेड वन जुड़ा हुआ है, इससे हो रहा है यहाँ पुनर्निवेश। तो ये इसके सापेक्ष जो वोल्टता होती है वो हम मान लेते हैं वी एफ, जिसे हम बोलते हैं पुनर्निवेश वोल्टता। इसी का हम क्या कराते हैं, पुनर्निवेश कराते हैं। इस तरीके से इस सर्किट को ऐसा बना लेते हैं हम, ठीक है। तो देखो बार बार प्रैक्टिस करोगे ना तो ही ये याद होने वाले हैं, नहीं तो नहीं होने वाले हैं। इतना बना लेंगे। अब मैं क्या करता हूँ कि ये जो हमारे पास सर्किट है ना, ये ये दिखाई दे रहा है Z two Z three Z one, इनका मैं एक कॉम्बिनेशन बना लेता हूँ इसका, किस किस का, जेड टू जेड थ्री का और जेड वन का बना ले। ये देखो इसका, ठीक है, इसमें देखो Z1 और Z3 क्या है, श्रेणी क्रम में। Z1 और Z3 क्या है, श्रेणी क्रम में। तो देखो इसको मैं ऐसे बना सकता हूँ, Z2 और Z2 और Z3 श्रेणी क्रम में है। श्रेणी क्रम मतलब R1 plus R two, यानी कि Z1 plus sorry Z1 plus Z three बनेगा या नहीं बनेगा? बिल्कुल बन जाएगा। क्या बन जाएगा? Z one plus Z three बन जाएगा। इसके बाद ये बात ध्यान रखना, Z one Z two Z three क्या है, प्रतिघात अवयव है, यानी L और क्या होंगे, ये C ही होंगे। अब ये समांतर क्रम है, समांतर क्रम या पैरेलल कॉम्बिनेशन जानते हो, one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two. तो one upon R, R one R two हमने एलसीएम ले लिया, आर वन से R one, R one plus R two बनेगा। तो आर की वैल्यू क्या आएगी, R one R two upon R one plus R two आएगी। आएगी या नहीं आएगी? बिल्कुल आएगी। तो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होगा ना, उसको मैं मान लेता हूँ क्या, जेड एल। और जेड एल की जो वैल्यू होगी ना, वो क्या बनेगी हमारे पास, Z two into Z two into Z one plus Z three, एक की जगह आर वन दूसरे की जगह R two upon R one plus R two, यानी Z one plus Z two plus Z three. तो दोनों का कॉम्बिनेशन मैंने बना लिया जेड एल। यानी इस सर्किट को मैं ऐसे भी प्रदर्शित कर सकता हूँ कि यहाँ तो क्या है, G M into V B है, फिर उसके बाद एक प्रतिरोध है क्या, आर नॉट, और इसको हमने किससे रिप्रेजेंट कर दिया, जेड एल से। और यहाँ हमारे पास क्या होगी, निर्गत वोल्टता या आउटपुट वोल्टेज हो जाएगी। ठीक है, अब जब हम इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर देंगे तो ये दोनों भी क्या है, समांतर क्रम में है। टोटल प्रतिबाधा बना रहा हूँ एक, तो इसको भी मैं ऐसे बना सकता हूँ क्या, जी एम इंटू क्या, वी बी ई, और इन दोनों का एक बन जाएगा। समांतर क्रम में ये फॉर्मूला होता है R naught into Z L upon R naught plus क्या, जेड एल, और ये निर्गत वोल्टता। ठीक है, तो अब देखो यहाँ से करंट फ्लो होती है ये, ऐसे फ्लो हो रही है ये यूँ नीचे से ऊपर। हमें तो क्या चाहिए होती है, करंट ऊपर से नीचे फ्लो हो, और ये यही तो बन रहा है परिपथ, ऐसे फ्लो हो रही होगी करंट, है ना, नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे चाहिए हमें। निर्गत वोल्टता क्या होगी, ये प्रतिरोध लग रहा है, इसके सापेक्ष जो वोल्टता मिलेगी समांतर क्रम में V बराबर क्या, I R. तो निर्गत जो वोल्टता होगी ना यहाँ पर, आउटपुट जो वोल्टता होगी वो क्या बनेगी, V naught is equal to, इसके सापेक्ष वोल्टता निकाल लो समांतर क्रम में, क्या होगी, V बराबर I R. तो I कितनी है, ये धारा स्रोत होता है, ये करंट ही होती है, ये आई सी बोलते हैं जिसे हम। क्या है I, minus G M into V B E है। क्या है I, minus G M into क्या है, वी बी ई है। और ये टोटल प्रतिरोध क्या है, R naught into Z L upon R naught plus क्या है, जेड एल है। ठीक है, तो वी नॉट की वैल्यू क्या आएगी, minus G M into V B E R naught into Z L upon R naught plus Z L. बना लोगे, वी बराबर I R R तो ये हो गया और आई ये हो गया। अब इसके बाद हम क्या निकाल सकते हैं, वोल्टता लब्धि निकाल सकते हैं। क्या निकाल सकते हैं, वोल्टता लब्धि। वो क्या होती है, निर्गत की वोल्टता बटे निवेशी की वोल्टता। और निवेशी क्या होती है इसमें बताओ आप, वी बी ई वोल्टता ही तो होती है, वी बी ई। ठीक है, याद करो ये सर्किट होता है, यहाँ पर होता है एच आई ई, ये बी और ये ई होता है एच प्राचल सर्किट में, बार बार पढ़ो इनको। और ये तो सर्किट होता ही है G M into V B का। तो माइनस जी, अब आप क्या करो इसमें वी नॉट में वी बी का भाग दे दो, इसे ई वी से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, वी बी से वी बी कैंसिल हो जाएगा, क्या बनेगा माइनस तो क्या आ रहा है जी एम आ रहा है, आ रहा है, और क्या बनेगा जेड एल इंटू क्या R naught upon Z L plus R naught. ये किसकी वैल्यू बन गई हमारे पास, ए वी की वैल्यू बन गई। ए वी क्या आ गया माइनस ए, ए वी क्या आ गया, ये आ गया। ठीक है, अच्छा देखो इसको अगर मैं कांस्टेंट को हटाना चाहूँ यहाँ से तो इतना बना लोगे? बिल्कुल बना लेंगे सर, इसमें कौन सी बड़ी बात है। अगर वोल्टता लब्धि को मैं केवल ए से ही रिप्रेजेंट करूँ तो ऐसा भी कर सकते हैं। कर दिया। बाकी मैं क्या कर रहा हूँ, देखो ए इज इक्वल टू, ध्यान से सुनना, ये जो जी एम आ रहा है ना हमारे पास, क्या आ रहा है हमारे पास, जी एम आ रहा है, ठीक है, और ये आर नोट आ रहा है, G M into R naught. मैं ये जो जी एम इंटू क्या है आर नोट, इसको एक कांस्टेंट ए वी के बराबर मान लेता हूँ, ठीक है। तो हमारे पास ये जो बनेगा ना, तो अब ये बन जाएगा माइनस ए वी, इसको तो ए ही रहने दो, और G M into R naught को क्या मान लो, माइनस ए वी, और ये आएगा जेड एल अपॉन नीचे क्या आएगा, जेड एल प्लस क्या आर नोट आएगा। तो ये किसकी वैल्यू बन जाएगी हमारे पास, ए की वैल्यू बन जाएगी सीधी सीधी। इसके बाद हम पुनर्निवेश वोल्टता की बात करते हैं, पुनर्निवेश वोल्टता, ठीक है। तो पुनर्निवेश वोल्टता का फॉर्मूला खूब पढ़ा हमने, क्या होता है, V F is equal to होता है बीटा इंटू क्या वी नॉट होता है। होता है या नहीं होता? बिल्कुल होता है सर। तो देखो पुनर्निवेश वोल्टता जो है ना यहाँ पर, वो जेड वन के सापेक्ष वोल्टता है। तो वी एफ का मान हम ऐसे निकालते हैं, यहाँ देखना ये सर्किट बन रहा है आपके पास, बन रहा है या बन रहा, बन रहा है। यहाँ वोल्टता कितनी है टोटल, वी ज़ीरो। तो इसमें वोल्टता विभाजन का नियम लगाओ, कुल वोल्टता कितनी है वी ज़ीरो, जिसके सापेक्ष वोल्टता निकाल रहे हो जेड वन के सापेक्ष, वो वाला रेजिस्टेंस और टोटल प्रतिबाधा क्या है Z one plus Z three. ये कौन सा नियम है हमारे पास, वोल्टता विभाजन का नियम है। वोल्टता विभाजन का नियम क्या होता है, ये देखो दोनों सीरीज में, और यहाँ वोल्टता वी ज़ीरो है, कुल वोल्टता कितनी है वी ज़ीरो, जिसके लिए निकाल रहे हैं वो जेड वन, कुल प्रतिबाधा Z one plus Z three. तो वी एफ की वैल्यू आ गई। अब इसको, इसको इससे कंपेयर करो, देखो वी एफ यहाँ है, वी एफ यहाँ है, वी ज़ीरो यहाँ है, वी ज़ीरो भी यहाँ है, तो ये बाकी जो बच रहा है ना हमारे पास, ये किसके इक्वल होगा, ये इक्वल होगा बीटा के। तो बीटा की जो वैल्यू निकली आएगी ना, वो Z one upon Z one plus Z three के इक्वल निकल के आएगी।
क्लियर है? बीटा की वैल्यू किसके इक्वल निकल के आएगी? Z one upon Z one plus Z three के। इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे और ये लास्ट पार्ट था, नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट हो जाएगा। तो आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you.